दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका Pashu Care में। मैं डॉक्टर विशाल सिंधवानी आज आपको दूंगा एक ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी, पशु के doodh ka fat बढ़ाना। दोस्तों जब हम अपने पशु का Doodh बेचते हैं तो उसका रेट हमें पशु के दूध के fat के हिसाब से मिलता है। अगर आपके पशु के दूध का fat कम है तो उसका रेट भी कम मिलेगा, अगर पशु के दूध का fat ज़्यादा है तो उसका रेट भी ज़्यादा मिलेगा। तो दोस्तों आज मैं इस video में आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जिसे ध्यान में रखकर आप अपने पशु के doodh ka fat बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप अंत तक देखें। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जो भाई मेरे इस चैनल पर नए आए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों वैसे तो जो पशु का doodh ka fat है वह नस्ल पर डिपेंड करता है। जैसे कि हमें गाय और भैंस के दूध में fat में काफ़ी अंतर देखने को मिलता है। गाय का जो आमतौर पर हमें fat देखने को मिलता है वो है तीन से लेकर साढ़े चार परसेंट। किसी गाय में आपको कम देखने को मिल सकता है, जैसे कि जो एच एफ क्रॉस नस्ल की गाय है उसमें हमें साढ़े तीन परसेंट देखने को मिलता है और साथ ही साथ जर्सी नस्ल की गाय है उसमें हमें चार पॉइंट दो परसेंट देखने को मिलता है। इसी तरह दोस्तों जो भैंस का दूध है उसमें हमें आमतौर पर साढ़े छः से लेके आठ परसेंट तक दूध देखने को मिलता है। इसी तरह दोस्तों हर पशु का दूध उसके जेनेटिक पोटेंशियल के हिसाब से होता है। अगर फिर भी हमें लग रहा है कि आप हमारे पशु का दूध जितना होना चाहिए उतना fat नहीं दे पा रहा, तो हम मैं जो अब आपको कुछ ऐसी आदतें बताने जा रहा हूँ, आप वह अपनाएंगे तो उससे आपके पशु का दूध अवश्य बढ़ेगा। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने पशु का चारे का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आप अपने दूध वाले पशु को बीस से पच्चीस किलो तक हरा चारा दे रहे हैं तो साथ साथ दस किलो सूखा चारा देना भी बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग मानते हैं कि हरा चारा देने से अगर हम अपने पशु को ज़्यादा हरा चारा देंगे तो इससे पशु के दूध में fat बढ़ेगा। दोस्तों ये गलत है। हमें इन दोनों को साठ और चालीस की रेशो में अपने पशु को देना पड़ेगा, तभी आपके पशु के doodh ka fat बढ़ पाएगा। जो मैंने ये आपको हरे चारे की और सूखे चारे की साठ बाई चालीस की रेशो बताई है दोस्तों, अगर हम इस तरह से अपने पशु को डाइट में देंगे तो इससे पशु की डाइट में फाइबर कंटेंट बढ़ेगा और इसी फाइबर कंटेंट के बढ़ने से पशु की जो पशु का जो दूध है उसमें fat बढ़ता है। दूसरा दोस्तों cotton seed cake, जिसे हम binola खल कहते हैं, अगर यह भी हम अपने पशु की डाइट में इंक्लूड करते हैं तो इससे भी पशु के doodh ka fat बढ़ता है। दोस्तों यह जो cotton seed cake है, binola है, ये फाइबर का भी बहुत अच्छा सोर्स है, साथ ही साथ पशु को एनर्जी बहुत अच्छी देता है और यह प्रोटीन और fat का भी बहुत ही अच्छा सोर्स है। अगर इसे हम अपने पशु की डाइट में देंगे तो इससे पशु का दूध बढ़ेगा। दोस्तों इसे हम किसी भी तरह से दे सकते हैं। अगर आप अपने पशु का दाना मिश्रण बनवा रहे हैं और उसमें सरसों की खल यूज़ करते हैं और कुछ हिस्सा अगर हम binola खल का यूज़ करेंगे तो उससे पशु के doodh ka fat बढ़ेगा।
दोस्तों, अगर आप अपने पशु को दाना मिश्रण में सरसों की खल दे रहे हैं तो आप इस बिनोले को अलग से भी दे सकते हैं। अगर आपने अपनी भैंस को देना है तो उसे एक किलो सुबह एक किलो शाम को दें। अगर आपने अपनी गाय को देना है तो उसे आधा किलो सुबह और आधा किलो शाम को दें। इससे आपके पशु के दूध का fat अवश्य बढ़ेगा। दोस्तों, इसे आप अपने पशु को पका कर ही दें। तीसरा दोस्तों, mineral mixture, जो कि आमतौर पर हमें अपने पशु को वैसे भी देना चाहिए। अगर हम अपने पशु को नियमित तौर पर mineral mixture देते हैं तो इससे पशु का दूध तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, साथ ही साथ fat भी बढ़ती है, क्योंकि जो ये इसमें मिनरल्स होते हैं वो पशु के लिपिड मेटाबॉलिज्म में बहुत हेल्प करते हैं। इसलिए आपको अपने पशु का अगर दूध के साथ साथ fat भी बढ़ाना है तो mineral mixture आपको देना ही पड़ेगा। दोस्तों, अगर आप इन तीन आदतों को अपने पशु की diet में अपनाएंगे तो इससे आपके पशु के दूध का fat अवश्य बढ़ेगा। इसके अलावा दोस्तों, मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताने जा रहा हूं जिससे भी आप अपने पशु के दूध का fat आसानी से बढ़ा हुआ देख सकते हैं। दोस्तों, अगर हम अपने पशु के दूध निकालने से दो घंटे पहले तक अगर अपने पशु को पानी ना दें तो उससे भी पशु के दूध में fat बढ़ा हुआ मिलता है। दूसरा दोस्तों, जो आपके पशु का जो बाद वाला दूध होता है, तो आखिरी वाला जो दूध है उसमें भी fat कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है। कुछ पशुपालक भाई गलती करते हैं, जो आपके पशु का जो बच्चा है उसे बाद का दूध पीने देते हैं, लेकिन मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो बाद वाला दूध है उसमें fat कंटेंट बहुत ही ज़्यादा होता है। तो इसलिए अगर आपने अपने पशु के बच्चे को दूध पिलाना है तो उसे शुरू वाला पिला सकते हैं और बाद वाला दूध अपने लिए रख सकते हैं या बेचने के लिए रख सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर कर सकते हैं। अगर आप मुझे कोई सुझाव देना चाहते हैं तो उसे भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर कर सकते हैं। धन्यवाद भैया।